हेलो एवरीवन दिस दिक्षा राठोर और वेलकम बैक टो माई चैनल सो फ्रेंड्स इस वीडियो में हम जो डिस्कस करेंगे वो है भारत के महतवपुण वन्याजीव और उनका प्राकरतिक निवास ठीक है क्योंकि हर एक्जाम में इस टॉपिक से एक दो मार्क्स के कोश्चन आपसे पूछे जाएंगे तो आपको ये वीडियो पूरी देखनी है और वीडियो को लाइक और शेकर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो शुरू कर लेते हैं तो सबसे पहला जो महत्वण वन्यजीव है वो है हाथी तो हाथी का प्राकर्तिक निवास है असम केरल एवं करनाटक के जंगलों में ठीक है एक्जाम में इस तरह से पूछा जा सकता है कि असम केरल वे करनाटक के जंगलों में किसका प्राकर्तिक निवास है किसका है तो ये है हाथी का अगला पॉइंट है उट ठीक है उट का प्राकर्तिक निवास है तो वो है थार मुरूस्थल थार डैजर्ट जिसको कहते हैं भारत के उत्रपश्मी में और पाकिस्तान के दक्षिर पूरूम में है ये जो डैजर्ट है अगला है जंगली गधा तो जंगली गधा का प्राकर्तिक निवास है कच का रण देखे कच का अर्थ होता है डियर मतलब ये न वहाँ गुजरात में जिला है कच ठीक है इसी वज़े से ये पड़ा है नाम इसका कच का रण तो गुजरात का एक जिला है तो एक सिंग वाला गैंडा जो है इसका प्राकरति की निवास है असम एवं पश्चमी बंगाल के दलदली शेत्रों में ठीक है अगला पोईट है भारतिय शेर तो भारतिय शेर का जो है वो है सोरास्ट का गिर्वन तीक है सोरास्ट का गिर्वन यानि गिर नैशनल पार्क जो है यह भारती है शेर के लिए जो है यह मतलब इसका यह जाना जाता है गिर नैशनल पार्क जो है और इसकी स्थापना हुई थी 1965 में तीक है ये जो है ना सुरास्ट का गिर नैशनल पार्क जो है इसके निकट कौन सा जो है शेत्र लगता है तो वो जूनागड लगता है ठीक है सुरास्ट का गिर नैशनल पार्क जो है जूनागड इसके निकट लगता है और ये ना गुजरात में है सुरास्ट का गिर वन जो है ये ग सुन्दर्वन , रास्टयाँ ध्यान जो है , यह इसका प्रक्रतिक निवास माना जाता है भारत के पश्यमि बंगाल राज्य के दक्षनिबाग में गंगा नदी के सुन्दरवन डिल्टा शेत्र में यह एक रास्टयाँ यह बाग सरक्षी शेत्र और बाय अध्यान हुआ था ना उसमें पता चला था कि राश्ट्य उद्यान में बागो की संख्या जो है वो 103 है ठीक है पूचा जाए ना कि कितनी संख्या है बागो की टाइगर्स की तो ये है 103 ठीक है और एक चीज ओड ये चार मई चार मई 1984 को जो है इसे जो है राश्ट्य उद्यान घोशित किया गया था ठीक है ये भी पूचा जा सकता है ना कि भई इसको राश्ट्य उद्यान का घोशित किया गया तो चार मई 1984 को और वन्य जी अभ्यान घोशित किया गया था 1977 में यानी 1977 में ठीक है अगला है हिम तेंद्वा एवं पांडा तो हिम तेंद्वा एवं पांडा का जो प्राकर्तिक निवास है वो है हिमाल्या के उच्छे शेत्र जंगली भेड पहाडी बकरियां जो है ये इनका प्राकर्तिक निवास है तो यह कहां पाई जाती है हिमालय के शेत्र में ठीक है तो दियर यही थी आज की हमारी पॉर्टन वीडियो I think आपको जो है यह क्लियर हो गया होगा क्योंकि इसमें से इसी तरह से कोश्चन एक-एक माक के दो-दो माक सी कोश्चन आपसे पूछे जाएंगे तो आप इसको अच्छे से समझ लीजिए So thanks for watching my video, do like, share and subscribe my YouTube channel Till then, bye-bye, Rabraka, Jaya Bhulinaat